नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे हेल्थ चैनल Hindi Medical में। आज फिर एक हेल्थ वीडियो के साथ मैं सोनू ठाकुर उपस्थित हूँ। दोस्तों, आज के समय बिना दवाओं का कोई नहीं रह सकता है। हर लोग को कोई ना कोई छोटी-छोटी बीमारी हमेशा हो ही रहती है। दर्द हो, बुखार हो, सर्दी हो, गैस हो, अपच हो, कभी ना कभी ये बीमारी किसी को हुई रहती है और लोग धड़ल्ले से दवाओं का इस्तेमाल करते हैं बिना डॉक्टर के सलाह के। जितनी छोटी मोटी परेशानियां होती है उसके लिए कोई डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहता। लोगों को लगता है कि डॉक्टर के पास जाने पे ज़्यादा पैसे खर्च होंगे, इसलिए वो सीधा मेडिकल शॉप पे जाते हैं या ग्रामीण एरिया में जो लोग रहते हैं वो ग्रामीण एरिया के डॉक्टर से जाके दवाओं का लेकर और उसका सेवन करते हैं। और काफ़ी ज़्यादा लोग तो अपने पास फर्स्ट एड के तौर पे दवाएं भी रखते हैं और जब उन्हें कोई परेशानी होती है तो तुरंत उसका सेवन करने लगते हैं। लेकिन क्या दोस्तों आपको मालूम है कुछ ऐसी दवाएं आती हैं जिनका तो हम सेवन काफ़ी ज़्यादा करते हैं, लेकिन वो रहती हैं जहर के समान, यानी काफ़ी ज़्यादा उनके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। अगर हम उनका रेगुलर इस्तेमाल करें तो हमारे शरीर में काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकते हैं और ये सब हमें मालूम नहीं रहता है। हमें लगता है कि बाज़ार में ये काफ़ी ज़्यादा बिक रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा ये फ़ायदे कर रही हैं और उसी के चक्कर में हम उसका काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करने लगते हैं। ये दवाएँ काफ़ी ज़्यादा मार्केट में पॉपुलर भी है क्योंकि चलती काफ़ी ज़्यादा है और इसीलिए लोग उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आज हम इस वीडियो में आपको कुछ ऐसी ही दवाओं के बारे में बताएंगे जो काफ़ी ज़्यादा बिकती हैं, उनके काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे भी होते हैं, लेकिन उनके काफ़ी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होते हैं अगर आप उसका रेगुलर इस्तेमाल करते हैं बिना डॉक्टर के सलाह के। बिना डॉक्टर के सलाह के उनका कभी भी रेगुलर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, नहीं तो वो जहर के समान काम करती हैं और काफ़ी ज़्यादा आपके शरीर में नुकसान कर सकती हैं। तो उन्हीं दवाओं के बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों। तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें।
दोस्तों, पहली दवा की बात करें जिसका काफ़ी ज़्यादा लोग उपयोग करते हैं लेकिन उसके काफ़ी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होते हैं, तो वो है डेक्सोना टैबलेट। काफ़ी फेमस गोली है, इस नाम से आपको इंजेक्शन भी मिल जाता है और इसका इंजेक्शन भी काफ़ी ज़्यादा बिकता है। यह टैबलेट भी काफ़ी ज़्यादा बिकती है। जब भी लोगों को दर्द, बुखार, सर्दी की समस्या होती है और दवाओं के साथ इसका काफ़ी ज़्यादा उपयोग लोग करते हैं। सबसे बड़ी बात कि यह काफ़ी ज़्यादा सस्ती मिलती है, मात्र दो रुपये में आपको दस गोली मिल जाती है। इसलिए अधिकतर ग्रामीण एरिया के जो डॉक्टर होते हैं या मेडिकल शॉप वाले होते हैं, दर्द बुखार की गोली के साथ इसका काफ़ी ज़्यादा उपयोग करते हैं और इसको ज़्यादा देते हैं।
दो तीन दिन तक तो इसका इस्तेमाल करने से कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, लेकिन कुछ लोग इसको काफ़ी ज़्यादा फर्स्ट एड के तौर पे रख लेते हैं और काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करने लगते हैं, वह भी बिना डॉक्टर के सलाह के। जबकि बिना डॉक्टर के सलाह के इसका कभी भी ज़्यादा दिनों तक उपयोग नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपको काफ़ी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। डेक्सोना टैबलेट की बात करें तो यह जाइडस कंपनी द्वारा बनाई जाती है। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डेक्सामेथासोन 0.5 mg पाया जाता है। काफ़ी फेमस गोली है, आपको हर जगह आसानी से मिल जाती है, काफ़ी ज़्यादा चलती भी है। तो आप नाम नोट कर लीजिए डेक्सोना। कभी भी इसका रेगुलर ज़्यादा दिनों तक इस्तेमाल ना करिएगा बिना डॉक्टर के सलाह के। दो तीन दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे ज़्यादा दिनों तक कभी भी इस्तेमाल नहीं करिएगा। दूसरी गोली की बात करें तो बेटनेसोल टैबलेट, यह भी काफ़ी फेमस टैबलेट है, काफ़ी ज़्यादा बिकती है, खासकर सर्दी बुखार और हाफी। हाफी में तो काफ़ी ज़्यादा ये गोली बिकती है, काफ़ी ज़्यादा लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इसका भी काफ़ी ज़्यादा दिनों तक इस्तेमाल करने से काफ़ी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होते हैं। कभी भी लगातार ज़्यादा दिनों तक इसका सेवन नहीं करना चाहिए बिना डॉक्टर के सलाह के। बेटनेसोल टैबलेट की बात करें तो ये जीएसके कंपनी द्वारा बनाई जाती है। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें बेथामेथासोन सोडियम फास्फेट 0.5 mg पाया जाता है। यह 20 गोली के पत्ते में आती है, जिसकी एमआरपी चौदह रुपये है। इस समय काफ़ी सस्ती टैबलेट है, इसलिए लोग धड़ल्ले से इसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन कभी भी आप इसका इस्तेमाल ज़्यादा या रेगुलर ना करें, नहीं तो आपको काफ़ी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। आप जब भी इस्तेमाल करें इसका रेगुलर तो डॉक्टर के सलाह के इस्तेमाल करें, ना तो ना करें। बेटनेसोल नाम याद रखें, काफ़ी फेमस गोली है यह भी। तीसरी गोली की बात करें तो वाइसलोन टैबलेट, यह भी काफ़ी ज़्यादा बिकती है। इसमें कई एमजी आते हैं, जैसे वाइसलोन फाइव एम जी, वाइसलोन टेन एम जी, वाइसलोन ट्वेंटी एम जी, कई एम जी में आते हैं और सभी बिकते हैं। लेकिन कभी भी इसका भी ज़्यादा दिनों तक रेगुलर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। वाइसलोन टैबलेट की बात करें तो यह फाइजर कंपनी द्वारा बनाई जाती है। इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसमें प्रेडनिसोलोन पाया जाता है। जितने एमजी का आप लेंगे उतने एमजी प्रेडनिसोलोन आपको मिलेगा। वाइसलोन फाइव एम जी पंद्रह गोली के पत्ते में आता है, जिसकी एम आर पी ग्यारह रुपये है इस समय, जो काफ़ी सस्ती है। इस ग्रुप की आप कोई भी दवाई लेते हैं वो काफ़ी सस्ती आती है, इसीलिए ग्रामीण एरिया के डॉक्टर काफ़ी ज़्यादा इससे बिकते हैं या मेडिकल शॉप वाले काफ़ी ज़्यादा बेचते हैं और काफ़ी ज़्यादा लोग इसका रेगुलर इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसका भी आप दो तीन दिन से ज़्यादा तक दिनों तक रेगुलर इस्तेमाल नहीं कर सकते बिना डॉक्टर के सलाह के। तो आप नाम नोट कर लीजिए वाइसलोन। वाइसलोन काफ़ी फेमस नाम है, अधिकतर मेडिकल शॉप वाले दे देते हैं, लेकिन कभी भी इसका रेगुलर ज़्यादा दिनों तक इस्तेमाल नहीं करिएगा, काफ़ी ज़्यादा आपको साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं।
चौथी टैबलेट की बात करें दोस्तों तो दर्द की टैबलेट। दर्द ऐसी समस्या है जो कभी भी किसी को हो सकती है। जब ज़्यादा तेज़ दर्द होता है तो लोग तुरंत दर्द की दवा खाते हैं। अधिकतर लोग तो अपने पास दर्द की दवा हमेशा रखते हैं, लेकिन दर्द की दवा कभी भी अपने मन से लगातार नहीं खाना चाहिए। डॉक्टर भी जब पर्ची पे दर्द की दवा लिखता है तो लिखता है कि दर्द होने पर ही खाएं, बिना दर्द का ना खाएं, क्योंकि उनके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। जबकि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो लगातार दर्द की दवाएं खाने लगते हैं। खासकर अगर आप डाइक्लोफेनाक ग्रुप की दवाएं खा रहे हैं, वो काम तो काफ़ी बेहतरीन करती है, एक गोली खाते ही आपको आराम मिल जाता है, लेकिन डाइक्लोफेनाक ग्रुप की दवाओं का काफ़ी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो कभी भी अगर आप दर्द की दवा खा रहे हैं, खासकर डाइक्लोफेनाक आप कंपोजिशन देख लीजिएगा, कभी भी उसे लगातार नहीं खाइएगा। एक गोली खाएं या दो गोली खाएं, दर्द आराम हो गया रहने दीजिए। अगर लगातार आपको दर्द हो रहा है और बार बार खा रहे हैं तो बिना डॉक्टर के सलाह के ना खाएं। डॉक्टर जब आपको कहे कि हाँ आप लगातार खा सकते हैं तभी आप लगातार खाएं, नहीं तो ना खाएं, क्योंकि इसके काफ़ी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो आप कंपोजिशन याद रखिएगा, डाइक्लोफेनाक ग्रुप की दवाएं कभी भी लगातार नहीं खाना चाहिए, नहीं तो इसके काफ़ी ज़्यादा आपके शरीर में साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। एक दो गोली इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे ज़्यादा कभी भी इस्तेमाल ना करिएगा। तो एक बात नोट करिएगा, दर्द की दवा कभी भी रेगुलर लगातार अपने मन से नहीं खाना चाहिए बिना डॉक्टर के सलाह के।